चंदिगड समेत पंजाब हर्याना के कई जिलों में आने वाले दिनों में घना कोहरा चाया रहेगा हलाकि लगातार मौसम विभाग के तरफ से भी अलर्ट जारी किया गया है लोगों को भी साफधानियां बरतने की बात की जा रही है क्योंकि कोहरे की वज़े से जो विजबिलिटी है बिलकुल जीरो है जिसकी वज़े से कई एक्सिजेंट्स जो है वो सामने आ रहे हैं और बहुत ही साफधानी बरतने की बात की गई है, क्योंकि चंदिगड की अगर हम बात करें, चंदिगड के कई साथ-साथ जो पंजाब के कई जिले हैं, हर्याना के कई जिले हैं, वहाँ पर काफी खोहरा जो है वो देखने को मिल रहा है, हमारे साथ सीरे रदिकारी हैं, मौस तक अभी जो हम मौसम जो अबजर्व कर रहे हैं, पंजाब, हरियाना और चंडिघड इसके most of the parts में आपको कोहरा, घना-कोहरा और बहुत ही गना-घना-कोहरा अबजर्व किया जा रहा है, आपको बहुत जगों से zero visibility report की जा रही है, तो ऐसा मौसम जो है अगले 3-4 दिनों त लेकिन this warning को हम update कर सकते हैं, तो लोगों को आपको कोहरे, घने-कोहरे, बहुत घने-कोहरे के लिए तयार होना चाहिए, उनको तयार होना चाहिए कि आपको बहुत सारे parts में zero visibility, द्रिश्यता zero भी हो सकती है, जो समझाने की कोशिश कर रही है, रेड जो है, वो red alert है, अलग- पार्ट हो गया, और ये यूपी का पार्ट हो गया, और ये जो पार्ट हो गया, आपको रायस्थान का पार्ट हो गया, तो आपकी red warning जो है, मतलब कि इन सब जो पार्टों में है, आपको बिल्कुल red warning है, मतलब कि ये पंजाब हर्याना और इसमें यूपी के कुछ पार्ट में हमने इलर्ट दिया हुआ है लेकिन वो पार्ट आपको ज्यादे सेंसेटिव है जो कि आपको पाकिस्तान से सटे हुए है या फिर पहाडों से सटे हुए है पर हर्याणा के वो पार्ट जो वेस्ट यूपी से सटे हुए है यह तो आपको बहुत ज्यादे सेंसेटिव मंद ओडर पर एकर सवाल है तो अभी तो लेकर और बीचेशे जो है वह वहांनों को होती है याता है और आपने खुद भी और किया होगा कि बहुत सारे आपको हाँ बिल्कुल आपको पेडलर्स को भी साधानी बरतनी पड़ेगी इसके साथ ही लोगों को जन जन को भी इस बात कर ध्यान रखना पड़ेगा लोग आज का हेल्थ काफी कॉंसर से मौनिंग बार करते हैं ओपन में जाके एक्सोसाइज करते हैं आज के सीजन में इसको इभो कि जैसे जो गाड़ियां रोड्स पर चल रही है या फिर जो पेडलर्स हैं वो चल रहे हैं उनके लिए क्योंकि कई एक्सिजन्ट जो है सामने आ रहे हैं और पूरा जैसे रेड अलर्ट जारी किया गया है वेदर डिपार्टमेंट के तरह से और आने वाले चार से पांच में इस तरह का मौसम रहने वाला है खास तो और पर सुबह अर्ली मॉर्निंग और रात के समय जो है वो काफी ज्यादा जीरो विजिबिलिटी देखे कि इसलिए बहुत ही साफधानी अगर बहुत ही जरूरी है एमर्जंसी है तो ही ड्राइव करें बाहर जाएं अदर वाइ नहीं चाहिए क्योंकि आने वाले तीन-चार दिन जो है इसी तरह से अलर्ड जो है वो जारी किया गया है चंदिगर से कैमरा मैं विनोद कुमार के साथ मनोजराथी न्यूज़टीन पजाएं